हेलो फ्रेंट्स आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वाग आते हैं फ्रेंट्स आप देख रहे हैं सजवक्लासिट चैनल को जहां पाते हैं मेडिसिंग के बारे में संपूर्ण जानकारी दोस्तो आझकी इस वडियो में हम बात करने वाले हैं एक इंपोर्टिट प्रोबायोटिक कैप्सूल के नाम से भी जानते हैं और दोस्तोब यह काप्सूल होते हैं आतों से ज्ट र sino को ठीक करने में योज के जाता यह जाता यानि जब आपके आतों में बैक्टेल इंफेक्शन हो जाता तो उसको खत्म करने के लिए दोस्तों इसका प्रियों क्या जाता है फ्रेंड साथ साथ बात करने वाले हैं इसके ब्राइड नेम की यानि जब आप माज़ार या मार्कीट में इसे खरीदने के लिए जाते हैं तो आपको किस-किस पॉफलर ब्राइड नेम से कैप्श्व मिल जाते हैं और साथ ही बात करेंगे दोस्तों इस कैप्सुल की यानि यह जो कैप्शुल होता है इसका यूज कहा काँ क्या जाता या फीर इस capsule का आख यूज जो क्या जाता तरा किन कंप परिस्तिति के चाने यूज होते हैं इसकि क्या का डोज रहते है या फ़िर इसको हम कतने कितने गौंटिटी में लेना चाहिए या है इस कैपसुल को कितने दिनों च Trinity में थाँ सकते हैं जो हमाई लाव दायाक हो खरील सेमहिंभान ध्रॉट उसकी से पहले आपको मिल सके आई जानते हैं Friends इस capsule के बारे में कुछ नहीं बात है Friends आप सभी का फिर से मेरी यूटुब वूडियो में स्वागत है Friends आप बात करने वाले हैं capsule के बारे में यानि जो pre and probiotic capsule होते वो क्या होते हैं दोस्तों इन capsule यूज जो किया जाता है ज्यादा तर पेट से जुड़ी समस्ता को ठीक करने में यूज किया जाता है यानि जब आपके पेट में कोई बेक्टर इंफेक्शन हो जाता या फिर कोई भी दिक्कत आती है तो उसको ठीक करने के लिए दोस्तों स्केप्सूल का बहुत जादा प्रयोग किया जाता है अगर अव्ग से जाता है तो फिर आपको वीजीलएक के नाम से मिल जाते हैं लेकिन और जो सेम ही रहती है इसे आप बिल्कुल लागब रहते हैं और ये जो हरी में इलग रहती है फ्रेंड्स अगर इसके यूज की बत किरी जाया यानि जो एक कपसुल होता है इसका यूज कहा का क्या जाता है दोस्तों इसके अपसुल का यूज जो क्या जाता है सबसे पहले Irritable Ball Syndrome में भी इसका यूज क्या जाता है यानि इसमें व्यक्ति को दस्त लग सकते है यानि इस दस्त के साथ साथ क्या होता है एठन होती है फिर मरोड होती है पेट में कोई भी बैक्टरिल इंफेक्शन हो जाता है तो उसको खत्म करने के लिए दोस्तों इस कैपसुल का प्रियोग क्या जाता है और साथी दोस्तों का यूज जो क्या जाता है दस्तों में यूज के जाता है फिर डायरिया लगा हो आता है उसमें भी यूज क्या जाता है और साथी इसका यूज क्या जाता है उहाँ पर भी यूज क्या जाता है उन पेशेंटों में जो एंटिबाटिक खा रहे होते हैं एं पेट में bacterial infection हो जाता है वो contaminated food या फिर contaminated water की बज़े से लगते हैं तो उसके दोरान भी दोस्तों उसका प्रियोग क्या जाता है साथ ही दोस्तों का प्रियोग क्या जाता है उन पेशंटों में उसके जाता है जिनका इंटरिस्टाइन के अंदर या फिर पेट उसका प्रियोग क्या जाता है और साथ ही वायूज के जाता है जो immunity कमज़र होती है या फिर जिन पेशेंटों का immune system बहुत ज्यादा कमज़र होता है तो उसको storm बनाने के लिए भी दोस्तों का परियो क्या जाता है साथ ही कोई बचे हैं जो दूद नहीं पीते हैं फिर गाय का या दूद होता है उन्ने नहीं पस्ता है तो उस दौरान भी दोस्तों इसके सीरफ का परियों बत ज़्यादा बच्चों मेँ परियों क्या जाता है फिर भी क्या हो सकता इससे आपको नोजिया की शिकायत हो सकती है या फिर पेट के अंदर हो सकती है दोस्तों इसके कुछ सैट वर्क पाय जाते है फ्रेंड्स अगर इसकी डोस की बात करी जाए या जो कैपसुल होता है इसकी क्या क्या डोस रहती है दोस्तों अगर समने डोस की बात करी जाए इस कैपसुल की तो इस कैपसुल को दिन में दो बाल लिया जाता है या श इस एच्छर रिएल्ट मिलता है फ्रेंड नस बात करते हैं इसकी वार्निंग्स की यानि यह जो कपसुल होता है से खाते से में किन-किन बातों का ध्याम नखना चाहिए यदि कोई बच्चे हैं जो तीन साल से छोटे होते हैं तो इसमें यह कपसुल यूज नहीं करना साथ ही कोई व्यक्ति हैं जो एंटिवैटिक खा रहे होते हैं तो उनके साथ इस मेडिशन को कभी यूज ना करें या फिर अगर यूज भी करें तो उससे पहले या फिर बाद में इस कैपसुल को यूज करें दोस्तों यह ती complete information इस कैपसुल के बारे में अगर friends अगर आप सबसे पहले आपको मिल सके